नमस्कार बच्चों, कक्षा आठ एक्सरसाइज तीन पॉइंट दो क्वेश्चन दो हम कर रहे हैं। एक सम बहुभुज के प्रत्येक बाह्य कोण का माप ज्ञात कीजिए, जिसकी हमने पहले भाग में किया था जिसकी नौ भुजाएं हो, तो हमने 360 को 9 से भाग कर दिया। अब हैं भुजाएं 15, तो मैं फिर से लिखूंगा बाह्य कोणों का योग किसके बराबर है? प्रत्येक बहुभुज के बाह्य कोणों का योग होता है 360 डिग्रीज। तो सभी कोण बराबर होंगे। जैसा यहां लिखा, एक कोण का माप बराबर 360 डिग्री, कितनी भुजाएं हैं? 15, तो 360 को 15 से भाग कर दो। ठीक है बच्चों, तो 360 को जब हम 15 से भाग करते हैं, ये मैं आपको करके दिखा देता हूं। 360 को 15 से, 15 दूनी 30, 6 में से 0 गया 6, 3 में से 3 गए 0, ऊपर से उतारा 0, 15 चौके 60। इसका मतलब 360 को 15 से भाग करके कितना आ गया? 24। तो 360 को 15 से भाग करके आया है 24। इसका मतलब प्रत्येक कोण का माप कितना हो गया? उन्होंने यही बोला था ना, हर एक कोण का माप निकालो, तो प्रत्येक कोण का माप कितना आएगा? 24 डिग्री आएगा। आशा करता हूं इस प्रश्न का यह भाग आपको अच्छे से समझ आया होगा। यदि आप इस एक्सरसाइज के बाकी प्रश्न देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आप वहां पर बाकी प्रश्न भी देख सकें। धन्यवाद।